स्रीकिष्णा रक्षवंदन का तेवहार भाई बहन के अटूट प्रेम का प्रतीक है बहन अपने भाई की कलाई पर धागा बानती है और भगवान से लंबी उम्र की कामना बहन करती है यह रक्षवंदन का तेवहार सरावण माय की पूर्मा कुमनाया जाता है यह दूसरा वर तुह भद्रा भी संनेदयों की तरह क्रोधी हैं इसलिए भ्रम्हा जी ने जो गेलहे करन्य और स्थान दिया था तो मानता यासी है सूप नका ने अपने भाई रावन को असुब भद्रा में धागवांदा था इसलिए उसकी जीवन में आने वाली समस्त्र बाद है सभी संकट दूर हो जाते हैं तो इस समय जो पूर्माति थी है वो 30 अगस्त के सुबह 10 बजे से प्रारम होकर के 31 अगस्त सुबह 7.30 बजे तक रहेगी इसी समय भद्रा भी रहेगी भद्रा 30 अगस्त के रात्री 8 बच के 50 मिनट तक रहेगी इस इसलिए इस समय हम लोग रक्षा वंदन परव नहीं मनावें, आठ बच कर पचास मिनट के बाद या नो वजे सी सुब घड़ी अमर्त चो घड़िया में रक्षा वंदन का परव हम लोग बड़ी प्रेम से मनावें, इसमें किसी पिरकार का हम लोगों को संसय नहीं पालना चा में अमर्त चो घड़िया में साड़े दस बजे तक या जिनके यहां रात्री में राखी नहीं बांदी जाती, वो 31 अगस्त के सुबह साड़े साथ बजे के पहले भी रक्षा वंदन का तिवहर मना सकती हैं, रक्षा वंदन में बेहन जब भी राखी खरीदने के लिए पर आई का मुख पूर्वि की तरफ हो, असुब चिन्न सराखी पर ना हो, भगवान की मूर्ति, भगवान की तस्वीर उसराखी पर ना हो, जिससे हम लोग जो दिन्चरिया के काम करते हैं, उसमें किसी प्रकार का भगवान का अपमान नहीं हो सके, ऐसे सुब सत्मय पे हम लोग रक्षबंधन मनावे हमारी सब को बहुत बहुत सुबकामना है भगवान जी सब की जीवन पर दया करें